एक देश के एक शहर से निकला एक वायरस अब सौ से ज्यादा देशों तक पैर फैला चुका है। इस कोरोना वायरस को नाम दिया गया है कोविड 19 और अब दुनिया का हर देश इसे मात देने की कोशिश में जुटा है। कवर स्टोरी में बताएंगे कि संघर्ष में किस देश को कितनी मिली कामयाबी। कोरोना वायरस जिसका संक्रमण चीन के वुहान शहर से शुरू हुआ और अब ये सौ से ज्यादा देशों में फैल चुका है। इसकी चपेट में दुनिया के एक लाख दस हजार से ज्यादा लोग आ चुके हैं और चार हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। चीन के बाद सबसे ज्यादा बेहाल इटली और ईरान जैसे देश हैं। हम इनका जिक्र करेंगे, लेकिन पहले बात भारत की। भारत में कोरोना वायरस से पीड़ित लोगों की संख्या लगातार बढ़ रही है और आज ही केरल और महाराष्ट्र में नए मरीजों की पुष्टि हुई, जिसके बाद देश में मरीजों की कुल संख्या पचास से ज्यादा हो चुकी है। केरल में सरकार ने इकतीस मार्च तक सातवीं क्लास तक के स्कूलों और सिनेमा हॉल को बंद करा दिया है और इस बीच ईरान से भारतीय वायुसेना का एक विमान आज अंठावन लोगों को लेकर दिल्ली के करीब हिंडन एयरबेस पर उतरा। इनमें इकतीस महिलाएं और दो बच्चे शामिल हैं, जिन्हें मेडिकल चेकअप के लिए ले जाया गया। और भारत के पड़ोसी देश पाकिस्तान में भी कोरोना वायरस संक्रमित लोगों की संख्या लगातार बढ़ रही है। वहां का ताज़ा हाल बता रही हैं बीबीसी संवाददाता फरहत जावेद।
कल शाम ही आ, कराची में नौ मज़ीद कोरोना वायरस से अफेक्टेड पेशेंट्स सामने आए हैं। जो सिंध प्रोविंस की हेल्थ मिनिस्ट्री है उनकी जानिब से स्टेटमेंट दी गई है जिसमें यह कहा गया है कि नौ पेशेंट्स में से छः जो थे वो एक ही फ़्लाइट से पाकिस्तान आए थे, जबकि तीन मुख्तलिफ फ़्लाइट से आए थे और ये उन्हीं ममालिक से ट्रैवल करके पाकिस्तान में दाखिल हुए जहाँ पे ऑलरेडी कोरोना वायरस के केसेस मौजूद हैं। इन नए केसेस के सामने आने के बाद जो सिंध प्रोविंस है वहाँ जो टोटल तादाद है वो तेरह हो चुकी है, जबकि ओवरऑल पाकिस्तान में कुल सोलह केसेस हैं जो कि अब तक सामने आए हैं और उनको क्वारंटीन कर दिया गया है। जो हेल्थ मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के, उनका ये कहना है कि इन तमाम की हालत जो है वो स्टेबल है और ये इम्प्रूव कर रहे हैं। इसके अलावा जो बॉर्डर्स पर भी सख्ती है, China के साथ पाकिस्तान का बॉर्डर फिल वक्त बंद है, जबकि ईरान और अफ़गानिस्तान के साथ भी बॉर्डर्स क्लोज्ड हैं और जो लोग यहाँ से आ रहे हैं उनकी मुकम्मल स्क्रीनिंग की जा रही है।
हाल फिलहाल में जो देश कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा प्रभावित है वो है इटली, जहां अब तक चार सौ साठ से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। पिछले दो दिनों में उत्तरी इटली में लोगों को अलग थलग करके रखा गया है। इटली के पीएम जूजेपे कोंटे ने लोगों को घर में ही रहने की हिदायत दी है। वहां सभी सार्वजनिक आयोजनों पर पाबंदी लगा दी गई है। इटली कोरोना वायरस से मुकाबले के लिए और क्या कर रहा है, देखिए बीबीसी संवाददाता मार्क लोवेन की रिपोर्ट।
कोरोना वायरस पर काबू पाने के उपाय नाकाफी साबित हो रहे हैं। बोलोनिया कल तक खतरे से बाहर था, लेकिन अब नहीं है। इटली में दूसरे विश्व युद्ध के बाद पहली बार इतनी कड़ी पाबंदियां लगी हैं। सार्वजनिक परिवहन चलते रहेंगे, लेकिन प्रधानमंत्री ने लोगों से कहा है कि बहुत जरूरी होने पर ही घर से निकलें। घूमने के मकसद से फर्जी परमिट के लिए आवेदन करना अपराध माना जाएगा। स्कूल और यूनिवर्सिटीज अप्रैल की शुरुआत तक बंद रहेंगे। वैज्ञानिकों के लिए इटली किसी लैब से कम नहीं है। वायरस पर रोकथाम के उपायों के साथ डॉक्टरों का दबाव कम करने के तरीके भी तलाशे जा रहे हैं।
È una situazione d'emergenza. Noi
यह आपातकालीन स्थिति है। मुझे उस विभाग में काम करने के लिए भी कहा जा सकता है जहाँ ज्यादा जरूरत है। हमने कभी इतनी बड़ी चुनौती का सामना नहीं किया है और हम तैयार नहीं हैं।
इटली की स्वास्थ्य सेवाएं यूरोप में सबसे अच्छी मानी जाती हैं, लेकिन अब दबाव में वो चरमरा रही है। दुनिया से अलग-थलग हो चुके मिलान में हमने एक डॉक्टर से बात की।
यह भविष्यवाणी करना बहुत मुश्किल है कि हम कब इस महामारी को काबू कर पाएंगे। जो हमारे देश का सबसे सुगठित इलाका है, हम वहीं बिखर से रहे हैं।
कैदियों से मिलने के नियम कड़े करने के चलते जेलों में दंगे हो गए। इसमें सात कैदियों की मौत हो गई, जबकि कुछ भाग निकले। इटली भारी दबाव में है। वायरस फैलता जा रहा है, अर्थव्यवस्था पर चोट पहुंची है और अब देश भर में लोगों को अलग-थलग करना, ये इटली के लिए बेहद मुश्किल वक्त है।
उधर ईरान में कोरोना वायरस पर रोक लगाने की तमाम कोशिशें नाकाम साबित हो रही हैं। ईरान सरकार के मुताबिक वहां एक दिन में चौवन लोगों की मौत हुई है। लेकिन जहां ये वायरस पनपा, उस चीन में नए मामलों की संख्या में कमी आई है और आज राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने वायरस से सबसे ज्यादा प्रभावित रहे वुहान शहर का दौरा किया। माना जा रहा है कि इसके जरिए ये दिखाने की कोशिश की गई कि चीन ने बीमारी पर काबू पा लिया है। लेकिन ये चीन की तस्वीर का एक रुख है। आलोचकों का दावा है कि चीन की सरकार खामियां उजागर करने वाले रिपोर्ट्स को सेंसर कर रही है। देखिए रिपोर्ट।
चीन में कोरोना वायरस से रोकथाम के उपकरणों के बारे में की गई ये शिकायत अब सुनाई नहीं देती। इंटरनेट पर एक डॉक्टर की इस शिकायती पोस्ट को अब ब्लॉक कर दिया गया है। अपनी मां की मौत पर रोती एक लड़की का ये वीडियो भी हटा दिया गया है। चीन में कोरोना वायरस के बारे में सबसे पहले डॉक्टर ली वेन लियांग ने जानकारी दी थी। अधिकारियों ने उन्हें भी चुप करा दिया था और तब से सेंसरशिप बढ़ी ही है।
The WHO asks these questions.
हालांकि विश्व स्वास्थ्य संगठन इस मुद्दे पर चीन की आलोचना करने से बच रहा है।
We have just had a joint mission here um, we are epidemiologists, not litigators.
हम चिकित्सक हैं, न कि मुकदमे करने वाले लोग।
Uh, we know that the country has identified that there were shortcomings.
हम जानते हैं कि इस देश ने कुछ खामियों की पहचान की है, लेकिन इस मौके पर ये WHO की भूमिका नहीं है।
It is not WHO's role at this stage. Our role is to really help positive lessons of moving forward.
हमारी भूमिका सकारात्मक तरीके से मदद करने की और आगे बढ़ने की है।
武汉病毒研。
चीन में सकारात्मक पहलुओं के अलावा किसी और बात पर ध्यान देना खतरनाक हो सकता है। ये रिपोर्टर कुछ रिकॉर्ड कर रहे थे, तभी उनके दरवाजे पर पुलिस ने दस्तक दी। ऐसा माना जाता है कि ली झेहुआ को वायरस के बारे में स्वतंत्र तौर पर रिपोर्टिंग करने के लिए हिरासत में लिया गया, लेकिन अब सेंसर की गई कुछ जानकारियों को सुरक्षित करने की कोशिशें जारी हैं।
China is repeating itself to what happened like during SARS.
एक रिसर्चर ने नाम ना जाहिर करने की शर्त पर मुझे बताया कि चीन लगातार एक सी गलती कर रहा है। साल 2002 में सार्स वायरस के दौरान भी सेंसरशिप की गई थी।
They were
वो जानकारी छुपाने की कोशिश कर रहे थे और इसलिए लोगों की जान गई।
चीन चाहता है कि दुनिया इस बात पर ध्यान ना दे कि कैसे सेंसरशिप की वजह से लोगों की जानें गई, बल्कि फोकस तंत्र की ताकत पर रहे और WHO इस बात से सहमत दिखता है।
The criticism China's political and economic clout makes it very difficult for the WHO There is a large epidemic, uh, happening.
चीन के राजनीतिक और आर्थिक दबदबे की वजह से WHO के लिए उसकी आलोचना करना मुश्किल हो जाता है। इस राय को लेकर आप क्या कहेंगे?
We have seen how, through a concerted national effort, um, at the top level of government, has flattened that epidemic and gave the time for other countries to learn those lessons and not to have.
एक बड़ी महामारी फैल रही है। हमने देखा कि किस तरह एक संगठित देश ने सरकार के ऊपरी स्तर पर कोशिश करते हुए बीमारी पर काबू पाया। दूसरे देशों को ये सबक लेना चाहिए ताकि उन्हें ऐसे ही ना जूझना पड़े।
चीन के कुछ लोगों को लगता है कि किसी को ऐसी कोशिशों का शुक्रगुजार नहीं होना चाहिए।
救灾是政府最基本的责任，所 以在全世界，你 很少看到政老百 姓 感谢政府救灾。
इस वीडियो में प्रोफेसर ऐसी ही बातें रख रहे थे। अब इसे ब्लॉक कर दिया गया है।